राजस्थान में BJP ने सबको चौंकाते हुए सांगानेर से पहली बार BJP के विधायक बने भजनलाल शर्मा को मुख्यमंत्री बना दिया। इसी के साथ राजस्थान की BJP में अब Vasundhara युग समाप्त और नए अध्याय की शुरुआत हुई। विधानसभा चुनाव को लेकर शुरू से ही पूर्व मुख्यमंत्री राजे को झटके पर झटके मिलते जा रहे थे। BJP ने इस चुनाव से पहले उनको साइडलाइन करते हुए मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं बनाया। इसके अलावा उनके समर्थकों के टिकट भी काटे गए, जिससे सियासत में काफी हलचल मची। इसके बाद से ही सियासी गलियारों में चर्चाएं तेज हो गई कि क्या वाकई में इस बार राजस्थान में BJP बदलाव करेगी। चर्चा ये भी थी कि BJP ने Vasundhara को डबल झटका देकर भजनलाल शर्मा को आखिर मुख्यमंत्री क्यों बनाया। अब समझने की कोशिश करते हैं कि Vasundhara Raje को ये डबल झटके कैसे दिए गए। पहला झटका, Vasundhara के करीबी का टिकट काटा। BJP ने चुनाव से पहले शुरुआत में ही टिकट वितरण के बीच Vasundhara को बड़ा झटका दिया। उनके कई समर्थकों को टिकट नहीं दिया। इस बीच सांगानेर से उनके समर्थक अशोक का भी टिकट काट दिया गया, जो Vasundhara के खासम खास हैं। इसको लेकर BJP में काफी हड़कंप मचा। अशोक मौजूदा विधायक थे, लेकिन उन पर Vasundhara Raje के करीबी होने की छाप की वजह से BJP ने उन्हें टिकट नहीं दिया। BJP ने नए चेहरे भजनलाल शर्मा को चांस देकर चुनाव मैदान में उतारा, जिन्होंने कांग्रेस के पुष्पेंद्र भारद्वाज को अड़तालीस हजार मतों से हराकर बड़ी जीत हासिल की। दूसरा झटका भजनलाल शर्मा को ही बना दिया सीएम। सियासी चर्चा है कि पूर्व मुख्यमंत्री राजे इस चुनाव में मुख्यमंत्री को लेकर भी फ्रेम में नहीं थी। ऐसे में Vasundhara Raje को दिए गए दूसरे झटके की बात करें तो BJP ने अशोक के स्थान पर चुनाव जीते भजनलाल शर्मा को ही मुख्यमंत्री बनाया है। यानी भाजपा ने पहले तो Vasundhara के करीबी को साइडलाइन किया और उसके बाद भजनलाल शर्मा को टिकट थमाया और चुनाव में जीत के बाद उन्हें मुख्यमंत्री भी बना दिया। फिर Vasundhara से ही भजनलाल के लिए प्रस्ताव रखवा दिया। पूर्व मुख्यमंत्री राजे को डबल झटका देने के बाद भी BJP यहीं नहीं रुकी। उन्होंने विधायक दल की मीटिंग में फिर Vasundhara को हैरान कर दिया। राजनाथ सिंह ने नए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के नाम का प्रस्ताव भी Vasundhara से ही रखवा दिया, ताकि पार्टी और राज्य में BJP की एकता का भी संदेश जाए। इसके बाद किरोड़ी लाल मीणा, वासुदेव देवनानी समेत विधायकों ने भी समर्थन किया। कुल मिलाकर BJP ने सीएम के नाम का प्रस्तावक बनाकर ये संदेश देने की कोशिश की है कि BJP में सबका सर्वसम्मान से काम होता है। पार्टी में मुख्यमंत्री के नाम को लेकर कोई विवाद नहीं चल रहा।